और इस बीच आपको बता दे कि हावडा में लगने वाला मंगला हाट को फिलहाल बंद करने का फैसला सरकार द्वारा लिया गया है जिस तरीके से कोरोना की तीसरी लहर रफ्तार पकड़ रही है उसके अनुसार ये सिधान्त लिया गया है इस बात की जानकारी देती हुई राची के मंतरी और एमेले अरूपराई ने कहा है कि मंगला हाट में भारत वश्क के कई जगह से लोग आते हैं और जो की लोगों की सुरक्षा का सवाल है तो इसलिए सरकार द्वारा लिया गया फैसला एकदम सटिक है मंतरी अरूपराई ने कहा है कि हावड़ा मैदान स्थित मंगला हाट को फिलहाल बन कर दिया गया है और जब तक हालत नहीं सुधरते तब तक मंगला हाट में किसी भी तरह की खरीद फरोख्त नहीं की जाएगी इसके अलावा अरूपराई ने और क्या कुछ कहा है आईए आपको सुनाते हैं कि इन्टेक्षा राकोन हाट ने अटो ता तरी स्पेड कोच्ची है और भयंकर आकाधारण कोड़े तो शही करणे राज्यस्वरकारे शिध्धनतन जाई हावड़ा मोंगला हाट आगामी शर्तता होते चेंट वह बंदो ठागे राज्यस्वरकार निद्धेश पवार पर आवार चाली हावे कि इन्टेक्षा जट दिन ना राज्यस्वरकार लोगड़ाण तोलार निद्धेश दिख्चे वाहेगनों स्हाविक चौलार निद्धेश दिख्चेत दिख दिख्चेत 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 गोड़े हैं अंयक दिष्टो कले जया ना थी आगामी आख सकता ज़े ना एंको ठीक ने आगे परवदीन होते बारे पर श्प्रकार बारे तरस्टर अई मोट्थे मनुष अगर आपनी हमारी चानल को लाइक सब्सक्राइब और फॉलो नहीं किया है तो तुरंत करें आप भी बन सकते हैं हमारी चानल के रिपोर्टर अगर आपकी खबर सच्छी और पक्की है तो नीचे दिये गए नमबर पर वाट्सअप करें ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहें हालाते बंगाल द्यूस टाग इंडिया जैहिं